नमस्कार दोस्तों, क्लास एट्थ महाराष्टा स्टेट बोर्ड मैथेमेटिक्स चप्टर नमबर पिप्टीन एरिया इसमें अभी तक क्वेशन्स प्रैक्टिस एट 15.5 तक क्वेशन्स हो चुके हैं प्रैक्टिस एट हमें 15.6 के क्वेशन्स और अंसर्स जो हैं वो अभी देखना है लेकिन उससे पहले हमें दो फार्मलाज एरिया आप सर्कल और सर्कम्परेंस आप सर्कल देखना है तो वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी को रिक्वेश्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक और शेयर करें और बेल आइकन प्रेस करें जिससे कि आपको आने वाले हर वीडियो के नोटिफिकेशन्स मिल सकें और वो वीडियो आप सबसे पहले देख सकें अब देखें एरिया आप सर्कल का जो फर्मुला है वो है पाई आर स्क्वेर और सर्कम्परंस आप सर्कल का फर्मुला है टू पाई आर और पाई डी अब यहाँ पर आर क्या है पाई क्या है वो हम यहाँ पर ज़रा देखेंगे अब circle क्या होता है पहले हम समझेंगे किसी भी एक fixed point से equal distance पे equal distance पे इसका मतलब कि suppose हमने distance ले लिया 4 cm का तो इस point से 4 cm दूर इस point से फिर 4 cm दूर तो यहाँ पे और भी कुछ points आता है तो जितने भी points 4 cm दूर है इन सभी का जो set होता है उसे हम कहते हैं circle तो यहाँ पे ऐसे circle form होगा अब यह जो points हैं सभी यहाँ का अगर point ले लिया तो इस fixed point से 4 cm का distance पे ही होगा अगर हमने 4 cm distance लिया है तो यहाँ का जो fixed point होता है उसे हम कहते है center of the circle और यह जो fixed distance होता है उसे हम कहते है radius of the circle और जो रेडियेस को होती है उसका सिम्बॉल और रेडियेस के डबल यहां से रेडियेस फिर और एक रेडियेस तो जो डबल होगी और स्ट्रेट लाइन होगी तो उसे हम कहते हैं डायमेटर होगा कि अभी अब पाइग की जो हल्वं यहां पहलीरी लीजा सेवं अब यह फ्रम्ला कीसे आपंटीटीटवफाएजव फ्रमव लात क्योंकि उक्षिंग में हैं ही नहीं हमारे तो फ्रमला याद करना है इंस अब सफॉर्मला है पाई इंटो आर्स उर्क्रेट करना यहाँ पे जितनी दी गए उसे मुल्टिप्लाइ करना है या फिर 2 इंटू आर का मतलब होता है डामेटर रेडियस के टो टैम्स तो डींटू पाइप पाइप तो हम यहाँ पर और एक लिकेंगे डीजिकल टू आर डामेटर इस इकल टू 2 multiplied by radius तो चलते हैं practice at 15.6 की और practice at 15.6 question number 1 radius of the circles are given below find their areas तो radius जो हमें यहाँ पे दी गई है r is equal to 28 cm और circle की radius है इसलिए हमें area of circle, circle का area find करना है तो area of circle का formula है pi into r square तो pi की value है 22 by 7 अब यहाँ पे हो सकता है कि pi की value और कुछ दी गई हो decimal point में तो अगर दी गई है तो वो लिखना है नहीं दी गई है तो pi की value 22 by 7 into r square radius 28 का square 28 का square तो 22 by 7 into 28 का square का मतलब होगा 28 into 28 फिर 7 से 28, 28 numerator में है और 7 denominator में तो numerator और denominator का cancellation हो जाएगा तो 7 1 जा 7, 7 4 जा 28 अब 22, 4 और 28 इन चारों का में multiplication करना है suppose 28, 22 into 4 का अगर हम multiply करेंगे तो 88 into 28 यहापे आ जाएगा फिर आपे इन दोनों का multiplication करना है तो आप आसान इसे multiplication कर सकते है यहापे डिरेटली जो answer है वो लिख रहा हूँ आप multiplication करके answer को चेक करना है आपको तो यह होगा centimeter square 2464 centimeter square जो answer है वो first question का आजाएगा अभी जो second question है उसमें हमें radius दी गई है 10.5 centimeter तो यहापे R की value हमें लेनी है 10.5 centimeter तो area of circle का फिर formula लिखना है area of circle is equal to pi r square pi की जो value है वो है 22 by 7 into जो radius है 10.5 तो 22 by 7 into 10.5 का square है तो 10.5 को हमें 2 times multiply करना है 10.5 into 10.5 अब देखे 7 से 10.5 को divide होता है 7 बंजा 7 10-73 decimal point के आगा का digit है तो point देकर 3 और 5 मतलब 35 तो 75 जा 35 1.5 अब 22 into 1.5 into 10.5 अब हमें इन तीनों numbers का multiplication करना है तो numbers decimal point में होने के वज़े से हम थोड़ा यहां पर multiply करके असर लेखेंगे तो हम पहले 22 और 1.5 को multiplication करेंगे तो 15 तूजा 30 को यहां पर 0 क्यारी 3 लिखना है तो 15 तूजा 30 प्लस 3 33 decimal point के आगे एक डिजिट है तो एक डिजिट चोटकर point देना है तो answer होगा 33 अब 33 को हमें 100 sorry 10.5 से multiply करना है या तो फिर 105 को 33 से multiply करें मतलब 10.5 को हम थोड़ा यहां पर उल्टा लिखेंगे 10.5 इंटू 33 3 5 जा 15 15 को 5 carry 1 3 0 0 plus 1 1 3 जा 3 एक 0 लिखकर हमें फिर यही लिखना है क्योंकि 3 से यही है multiplication आएगा 513 513 अब अगर हम addition करेंगे तो यहां पर 5 6 4 3 decimal point के आगे यहां पर एक डिजिट है तो एक डिजिट चोटकर point तो answer होगा 346.5 cm square अब यहां पर radius दीगे है 17.5 cm तो हमें पहले formula लिखना है area of circle जो formula है वो है area of circle का pi into r square अब pi के value 22 by 7 into radius का square 17.5 का square इसका मतलब 17.5 को हमें 2 times लिखकर multiply करना है अब 7 denominator में हैं यह दोनों numbers numerator में हैं तो 7 से divide यहां पर होता है चेक करना है पहले तो 7 उन्जा 7 सेवन तूजा 14 तुरी रेमेंडर point के आगे का digit है तो point देखकर 35 75 तो फिर हमें multiply करना है 22 into 2.5 into 17.5 तो हम यहां पर इन दोनों का multiplication करेंगे 22 multiplied by 2.5 25 तूजा 50 को 0 borrow 5 25 तूजा 50 plus 5 55 decimal point में एक डिजिट चोटकर point देना है 55 अब 55 को 17.5 से multiply करना है तो यहां पर होगा 17.5 into 55 5 अब multiply करेंग करते हैं तो चलिए multiply कर लेते हैं 55 25 borrow carry 2 5 70 35 plus 2 37 carry 3 5 तूजा 5 plus 3 8 एक 0 देकर फिर यही लिखना है 578 फिर हम addition करते हैं इनकी तो यहां पर होगा 5 12 को 2 1 8 plus 8 16 9 decimal point के आगे एक डिजिट है तो 962.5 सेंटिमेटर स्क्वेर तो यह हो गया area circle का जिस circle की radius 17.5 सेंटिमेटर है तो इस वीडियो में इतना है दोस्तों आगे का जो पार्ट होगा question number 2 का वो हम next आने वाली वीडियो में कवर करेंगे और question number 2 में हमें area दिया गया है और diameter find करने है तो इसका मतलब पहले हमें radius find करने होगी formula तो यही उज़ करना है लेकिन area की value देगी है और radius की value find करने है फिर उसके बाद diameter की value तो अब हम जाने वाला next वीडियो होगा उसमें हम वो questions solve करेंगे तो आप से भी का बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो watch करने के लिए